Hello everyone, welcome to Smartiee zone. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ GIC assistant manager recruitment 2021 के सिलेबस के बारे में। यहाँ पे जीआईएस की तरफ से असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी आउट की गई है, जिसमें कि आपका डिटेल सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न यहाँ पे आपका क्या रहेगा, Selection Process यहाँ पे क्या रहेगा, साथ ही आपको एलिजिबिलिटी भी बताऊंगी और सैलरी आपको इस पोस्ट पे कितनी मिलेगी और एज लिमिट यहाँ पे आपको कितनी रहने वाली है और इसका फॉर्म फिलअप जो है वो कब से स्टार्ट हो रहा है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग भी चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलती रहे। इस वैकेंसी के बारे में पेपर में निकाला गया था, जिसमें कि बताया गया था कि 11 मार्च से आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। 11 मार्च से इसका फॉर्म फिलअप जो है वो स्टार्ट हो जाएगा और इसमें अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो उनतीस मार्च रखा गया है। तो 11 से लेकर के 29 मार्च तक आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो आज भी आ सकती है या फिर कल भी जारी की जा सकती है, लेकिन इसमें अप्लाई आप 11 मार्च से कर पाओगे। तो ये इसके इंपॉर्टेंट डेट्स आपको बताए गए हैं, पेपर में ये न्यूज़ आई थी। तो इसमें जो लोग एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए ज़रूर से अप्लाई करें। मैं आपको यहाँ पे सारी एलिजिबिलिटी और साथ ही एग्जाम पैटर्न Selection Process भी बता देती हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा वो आपके ऑनलाइन टेस्ट यानी कि ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका ग्रुप डिस्कशन होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो तीन फेज यहाँ पे रखे गए हैं, online test and group discussion होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। टोटल जो है वो यहाँ पे 200 मार्क्स के आपके फाइनल मेरिट बनेगी, 200 मार्क्स के ऊपर। तो यहाँ पे जो आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा उसमें तीन पार्ट रखे गए, इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। आपका online written exam first part A में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आएगा, पार्ट बी में भी ऑब्जेक्टिव टाइप का ही क्वेश्चन रहेगा, पार्ट सी में डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा। जो यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट होगा फॉर जनरल स्ट्रीम कैंडिडेट के लिए, उनके लिए यहाँ पे सबसे पहले एग्जाम पैटर्न बताया गया है। तो यहाँ पे पार्ट ए में आपका higher ordinary order reasoning ability रहेगा, आपसे पूछा जाएगा, जिसमें कि 40 क्वेश्चन रहेंगे 40 मार्क्स के लिए और 30 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। पार्ट बी में जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें टेस्ट ऑफ रीजनिंग रहेंगे 20 मार्क्स के लिए, 20 क्वेश्चन रहेंगे। टेस्ट ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा 20 मार्क्स के, 20 क्वेश्चन रहेंगे। टेस्ट ऑफ जनरल अवेयरनेस रहेंगे 20 मार्क्स के, 20 क्वेश्चंस रहेंगे। उसके बाद है test of quantitative aptitude and computer आपसे पूछा जाएगा, जिसमें कि 20 क्वेश्चन रहेंगे 20 मार्क्स के लिए। टोटल यहाँ पे पार्ट बी के लिए आपको 60 मिनट का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद आता है पार्ट सी, जिसमें कि डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, जिसमें कि आपका टेस्ट इन इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा, एसे प्रिसाइज एंड कॉम्प्रिहेंशन आपसे पूछा जाएगा। 30 मार्क्स के तीन क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे। टोटल यहाँ पे 150 का आपका एग्जाम होगा, 123 क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे।
सिक्सटी मिनट का टाइम आपको यहाँ पे दिया जाएगा पार्ट सी के लिए और टोटल टाइम ड्यूरेशन जो है वो एक सौ पचास मिनट का रहेगा, यानी कि डेढ़ सौ का। उसके बाद यहाँ पे आपको एग्जाम पैटर्न बताया गया है हिंदी ऑफिसर कैंडिडेट के लिए। तो उनके लिए पार्ट ए में जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा, यहाँ पे आपके टेक्निकल और प्रोफेशनल नॉलेज से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि आप देख सकते हो test of Hindi and English grammar, vocabulary plus knowledge of arts and rules से पूछे जाएंगे क्वेश्चन आपके। तो ये सारे यहाँ पे रहेंगे, फोर्टी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन रहेंगे, तीस मिनट का टाइम आपको इसके लिए दिया जाएगा पार्ट ए में। पार्ट बी में यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, टेस्ट ऑफ रीजनिंग रहेगा ट्वेंटी मार्क्स के लिए ट्वेंटी क्वेश्चंस, और यहाँ पे टेस्ट ऑफ ट्रांसलेशन पूछा जाएगा Hindi to English and Hindi to sorry English to Hindi और हिंदी टू इंग्लिश आपसे पूछा जाएगा, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे ट्वेंटी मार्क्स के लिए यहाँ पे भी। उसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा, ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे ट्वेंटी मार्क्स के लिए। मैथ भी रहेगा एंड कंप्यूटर भी आपसे पूछा जाएगा, ट्वेंटी मार्क्स के ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे, टोटल साठ मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। उसके बाद पार्ट सी में डिस्क्रिप्टिव टाइप के आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टेस्ट ऑफ हिंदी लैंग्वेज रहेगा जिसमें कि एसे रहेगा, प्रिसाइज रहेगा एंड कॉम्प्रिहेंशन रहेगा and Hindi and English grammar भी रहेगा, प्लस आपसे ट्रांसलेशन भी पूछा जाएगा from English to Hindi and Hindi to English. उसके बाद यहाँ पे प्लस आपकी हिंदी टाइपिंग भी होगी और साथ ही आपको यहाँ पे यूएनआई कोड भी बताया गया है। तो यहाँ पे तीस मार्क्स के तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, सिक्सटी मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। टोटल यहाँ पे जो आपके मैक्सिमम मार्क्स रहेंगे वो डेढ़ सौ रहेगा और एक सौ तेईस क्वेश्चन रहेंगे, डेढ़ सौ मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। यहाँ पे जो है वो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव का निगेटिव मार्किंग भी रखा जाएगा। हर क्वेश्चन गलत होने पे, हर एक क्वेश्चन गलत होने पे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क का यहाँ पे निगेटिव मार्किंग होगा। तो यहाँ पे जो आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाने हैं वो जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाने हैं, एस सी एस टी को फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं। उसके बाद जो कैंडिडेट यहाँ पे फेज़ वन में शॉर्टलिस्टेड हो जाएंगे उनको यहाँ पे ग्रुप डिस्कशन और इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। साथ ही यहाँ पे जो आपकी ओवरऑल Selection Process है वो यहाँ पे आपके online test, GD and interview के ऊपर बेस्ड रहने वाला है। तो तीनों के मिला करके जो जनरल कैटेगरी है और ओबीसी के कैटेगरी के कैंडिडेट है उनको सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाने हैं और यहाँ पे जो एस सी एस टी है उनको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं। टोटल यहाँ पे इन तीनों को मिला करके दो सौ के ऊपर आपकी मेरिट जो है वो बनने वाली है। उसके बाद आप इसका डिटेल सिलेबस देख सकते हो, ये इसकी डिटेल सिलेबस है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। सबसे पहले यहाँ पे higher higher order reasoning ability के लिए जो आपके टॉपिक्स है वो मेंशन किए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे रीजनिंग एबिलिटी के लिए सिलेबस है जो कि मैंने आपको बता दिया है, डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे आपको लिखा गया है कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, क्या क्या टाइप्स यहाँ पे रहेंगे, ये सारी चीज़ें आपको दी गई। उसके बाद है यहाँ पे मैनेजर इंग्लिश लैंग्वेज के लिए आपका सिलेबस, टॉपिक वाइज सिलेबस यहाँ पे आप देख सकते हो। ये सारे टॉपिक्स आपको इसमें पढ़ने हैं। उसके बाद मैथ का है और कंप्यूटर का यहाँ पे आपको टॉपिक्स दिया गया है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। उसके बाद यहाँ पे आप कंप्यूटर का यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। यहाँ पे आपको कंप्यूटर का सिलेबस मेंशन किया गया है, टॉपिक वाइज ये सारे आपको पढ़ने हैं इसमें। उसके बाद है जनरल अवेयरनेस में, तो जनरल अवेयरनेस में आपके बैंकिंग अवेयरनेस भी आ जाते हैं, करंट अफेयर्स भी आ जाते हैं और स्टैटिक जीके भी आ जाते हैं। तो ये तीनों टाइप के यहाँ पर जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उसके बाद है यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जो आपका होगा, जिसमें कि एसे में आपको क्या क्या टॉपिक्स दिए गए वो मेंशन किया गया है। उसके बाद है प्रिसाइज में क्या क्या टॉपिक्स दिए गए वो, और कॉम्प्रिहेंशन यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है। ये आपका कंप्लीट सिलेबस रहेगा असिस्टेंट मैनेजर स्केल वन के लिए। तो यहाँ पे जो वैकेंसी आने वाली है जी आई जी आई सी की तरफ से, वो असिस्टेंट मैनेजर स्केल वन की वैकेंसी आने वाली है। तो यहाँ पे इसकी सैलरी की अगर बात करें और एलिजिबिलिटी की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इसकी सैलरी बता देती हूँ। यहाँ पे जो आपकी पे स्केल रहेगी वो बेसिक पे यहाँ पे आपकी बत्तीस हज़ार सात सौ पंचानवे रहेगी और यहाँ पे आपका पे स्केल जो है मंथली वो आप देख सकते हो, इंक्रीमेंट कैसे कैसे होगा यहाँ पे आपको बताया गया, ये आपकी पे स्केल रहेगी। और यहाँ पे जो आपको सैलरी मिलेगी वो देख सकते हो उनसठ हज़ार तक आपको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। ये टोटल सैलरी आपकी रहेगी। इसके अलावा आपको अलाउंसेस भी मिलेंगे, जैसे कि डी ए एच आर ए हुए, तो ये सारे भी आपको अलाउंसेस दिए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको कुछ एलिजिबिलिटी बताई गई, जैसे कि आप ऑल इंडिया से इसमें अप्लाई कर सकते हो, आप इंडिया के किसी भी स्टेट में रहते हो आप इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। उसके बाद है यहाँ पे एज लिमिट आपको बताई गई है, मिनिमम एज आपकी इक्कीस साल होनी चाहिए, मैक्सिमम एज यहाँ पे तीस साल रखी गई है। इक्कीस से तीस साल वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ये जनरल कैटेगरी के लिए है। बाकी जो रिजर्व कैटेगरी से आते हैं जैसे कि एस सी एस टी हो गए, तो एस सी एस टी को यहाँ पे पाँच साल की छूट मिल जाती है एज में, ओ बी सी को यहाँ पे तीन साल की छूट मिल जाती है और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को दस साल की छूट मिलती है। बाकी और भी कैटेगरी यहाँ पर मेंशन किया गया, आप यहाँ पे चेक कर लेना। उसके बाद बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे आपसे ग्रेजुएशन मांगा जाएगा विथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। ओबीसी और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए अगर आपके पास सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं और आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। एस सी एस टी के लिए यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। तो यहाँ पे जो स्ट्रीम और डिसिप्लिन है वो आप चेक कर सकते हो। सबसे पहले फाइनेंस अकाउंट्स के लिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन में आपसे बीकॉम मांगा जाएगा, बीकॉम की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए अगर आप जनरल ओबीसी से आते हो तो ये आपके यहाँ पे फाइनेंस अकाउंट के लिए रहेंगे। उसके बाद है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर के लिए बी बी टेक मांगा जाएगा। इन आईटी या फिर कंप्यूटर साइंस से, या फिर अगर, अगर आपने एमसीए किया हुआ सिक्सटी परसेंट मार्क्स है ओबीसी जनरल कैटेगरी के लिए, फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स है एस सी एस टी के लिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। लीगल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो जो कैंडिडेट यहाँ पे एल एल बी जिन्होंने किया हुआ है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए जो यहाँ पे बी बी टेक किए हुए हैं, डिग्री है इन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी परसेंटेज का क्राइटेरिया जो है वो सेम रहेगा सारे ही डिसिप्लिन में।
सिविल इंजीनियरिंग वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, B B Tech in civil engineering जिन्होंने करा हुआ है वो अप्लाई कर सकते हैं, एरोनॉटिकल इंजीनियर वाले अप्लाई कर सकते हैं और मरीन इंजीनियर वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे यहाँ पर डिसिप्लिन आपको और स्ट्रीम बताए गए हैं। डिजायरेबल भी यहाँ पे आपको बताया गया, आप यहाँ पे चेक कर लेना, जिनके पास डिजायरेबल होगा उनको ज़्यादा प्रेफर किया जाएगा। बाकी जो इसकी डिटेल नोटिफिकेशन आएगी, जब भी इसकी डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगी मैं आपको इसके बारे में भी अपडेट कर दूंगी कि इसकी डिटेल नोटिफिकेशन आ गई और उसमें अगर कुछ चेंजेस होते हैं तो वो भी मैं आपको बता दूंगी। बाकी जो प्रीवियस ईयर में वैकेंसी आई थी उसके अकॉर्डिंग ये सारे आपके डिटेल्स रहेंगे इस पोस्ट के लिए। तो ये थी आज की कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलती रहे। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.